दुनिया भर में चार मौसम होते हैं लेकिन पाकिस्तान में पाच मौसम होते हैं पाच वह मौसम सेल का होता है जो हर दूसरे तीसरे महीने लग जाता है और लोग अपनी तहीं कहीं अस्लियत दिखा देते हैं इस वाले मौसम में और ये अस्लियत जादा खुल के आती है अनफ पर्स टाइम के सफायर की सेल में ऐसा कुछ हुआ हो कि और तो ने एक दूस्टे को मारा ओ पूटा ओ चपनों से मारा ओ बाल वाल नोचे हो और साथ में एक अगाट जगा मैंने सुनाए कि फायर वायर भी हो गया है तो यह वाली जो चीजन है वो सफायर के साथ अनफॉचिनेंट भी बार बार होती रहती है इससे पहले एक बड़ा बुरा सफायर का एक सेल का बाक्या हुआ था कि जब कराची में लखी वन पहली दफ़ा खुला था और वहां पे सफायर की स्टोर लांच सेल लगी थी और अरतें बहुत जादा थी बहुत ठीक ठाक नंबर्स में थी अहता कि यहां तक हो गया था कि लखी वन में गुस्त नहीं पा रहे थे हम एंटर नहीं हो पा रहे थे इतना जादा रश हो गयता है लगी यूज मॉल और संबर मैंने सुना है कि इसी तरह का कुई च्वाक्या जहां पर बहुत साथ लोगो को खाने को खाना नहीं है और जिन्देगी गुजारने के लिए मुनासिफ पैसे नहीं है रोज मरा के एक दिन खतम होता है अगले दिन के बारे में इनसान सोचता है कि गुजारा कहां से होगा किस तरह होगा इस तरह के वाक्यात में भी होते है लोग कुदकुशियां कर रहे हैं, शादियां टूट रही हैं, लोग अपने बच्चे अबॉर्ट कर दे रहे हैं, छोड़ के कहीं चले जा रहे हैं, क्योंकि वो उनका बोज नहीं उठा पाते इन सब के बीच में जब हम इस तरह के वाकियात देखते हैं तो हमें लगते हैं कि हम माश्ड़ी की उस बुराई में गिरिफतार जिसका कोई हल नहीं है, हम बतौरे नीशन इस तरह के लोग हैं कि हमें टॉलिंस नामrac ी चीज नहीं है। में कॉंप्रमाइज नाम की चीज नहीं है मैंने इंडियन्स को देखा है इंटरनाशनली वो जब जह जिन ममालिक में वो रहते हैं और वहां पर वो किस खंदा पिशानी से पनी जिंदगी को जारते हैं यह बिंग वेरी सिंपल बहुत सिंपल लोग होते हैं अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से वो टेक अप करते हैं जो चीज़ें जरूरत के साबसे हैं उसे साबसे अपनी जिंदगी को मैनेज करते हैं प्लान करते हैं लेकिन उनी के कंपारिजन में पाकस्तानी को देखते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है कि हम कितने शोदे हैं येस, as a nation we are शोदास हम अकसर कभी सोचते हैं न कि यार इंडिया क्यों इतनी तरकी कर गया वो और हम तो साथ-साथ अजाद होए थे और इंडिया तो इतना बड़ा है कि उनके मसाइल हमसे जादा थे उसके बावजूद इंडिया हमसे बहुत आगे है लोगों की अंदर एक जिन्देगी दुजानने का ठांग हैं डिस्पाइट अफ ओल दे चीज़े जो आप सुन रहे होते हैं बुरा ही हर जगा होती है लेकिन अच्छाई भी होती है तो वस शीज़ को एक स्टेप्ट करना बहुत जरूरी है कि हम एज अ नेशन कहना चाहिए न हम और आज़नाइज़ नेशन नहीं है पाकिस्तानी एक और आज़नाइज़ खौर्म नहीं है हम रोट पे निकलते है जहां पर कोई मस्दा होता है यह दुसरे को ग्रम्जानों के अंदर आपका आची में रोट पे निकले है और जब क्राफिक जयादा हो रोज़े की हालत में जब आपका अल्ट आल्ट सबर का एक आप आपके पैसा है तो आप डेखें के कहा वो पैसा आप शेयर कर सकते हैं कहा किसकी हमप हो सकती है या चलिए जतने अनसर्टेनिटी है हालात में अपने पैसे को सेफ करने की तो कोशिश करें कहीं आपको नहीं पता इतनी इतनी अंसर्टेनिटी में कल क्या होगा आपको नहीं मालूं तो आप कहीं सेविंग्स करें अपने आपको शो आफ करना कि मैं फ़ना जगा से कपड़े ले रहा हूं तो फना मेन ने पेने भीए और फना ब्रैंड में पहनता हूं, फना ज़गा खाना खाता हूं, किसी रिस्टराउन में भी आप चले याएं, किसी पिक्निंग सपॉट पे आप चले जाएं, आपको बहूत अच्छे से मांन चलेगा, कि यहाँ पर महंगाई नाम की चीज एक्जिस तो करती है लेकिन महंगाई नहीं असर कर रही हम पे हम डीट के डीट है हम अपनी capacity पे गौर नहीं करते है हम अपनी needs पे गौर करते है कि हमें किस चीज की जरूदत है हमें बस वो चाहिए अपनी जिंदरी में यह चलो अगर आप अपनी life of course everybody has right and I am no one to judge anyone यह कोई भी किसी को judge करने वाला नहीं होता है बट आपकी जो नुमाइश है चीजों की नुमाइश और especially इस economic crisis के दौरान it is very unpaul and it shouldn't be there यह नहीं होनी चाहिए क्योंके देखे हम हम बहुत अच्छी life बुजारें लेकिन हमारे ऐसे बहुत सारे बहन बाइए है बागिस्तानी जो अच्छी life उस तरह से नहीं कर पा रही है जिनकी बहुत अच्छी थी but due to किसी की job चली गए किसी के साथ और मसायल हो गए किसी को यह समझ में नहाता कि बच्चों की फीज देनी है कि बिजली का बिल पे करना है तो आपने अगर आप उनकी help नहीं कर सकते किसी तरह उनको support नहीं कर सकते तो कम असकम उन्हें उस position में भी ना लेके जाए कि उन्हें फील हो कि यार पतनी हमारे साथ बुरा हो रहे है तो everything happens for a reason, of course, दूआ यही है कि हम इस economic crisis से बाहर निकलें जो लोग परिशानी में हैं वो परिशानी सिर बाहर निकलें और अलत अला हालात को दुबारा normalize करें लेकिन हमें अपना भी role play करना चाहिए हम सिर्फ government पे या policies पे ब्लेम नहीं कर सकते हमें अपने गरेबान ने भी जाके देखना होगा कि हमारा कुछ कितना फॉंटिबिशन है towards the reforms और वो रफॉर्म ना सिर्फ मुल्की policy मोनी चाहिए मुल्क मोनी चाहिए बलकि वो इस मुल्क में रने वाले इंसानों में भी ओने चाहिए so this is all from my side I really felt very bad after watching this video कुछ लोग इसका मजा कुरा रहा है कोई means बना रहा है we can please be relatable be mindful of what you are doing be thoughtful about your surrounding this is the need of the time so take care guys I'll be back with another video till then take care of yourself and if you think that you think that you match with me please share this video in your circle में भी इस वीडियो को जरूर शेयर करें और आपको लगता कि मेरे वीडियो अगर वाकी में इतने अच्छे हैं किसी पॉइंट से तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरू करेगा so take care of yourself and Allah